हमीरपुर के राज कोतवाली क्षेत्र के ग्राम अकौना में अपनी बेटी की शादी की खरीदारी करने गए एक किसान को डेढ़ लाख रुपए के साथ कुछ अपहरणकर्ताओं ने रास्ते से ही अगवा कर लिया है। किसान के परिजनों का कहना है कि अपहरणकर्ताओं ने किसान को छोड़ने के लिए छह लाख रुपए की मांग की है। साथ ही समय से रुपए ना पहुंचाए जाने पर किसान को जान से मारने की धमकी भी दी है। मैनपुरी के बेवर थाना क्षेत्र के एक अस्पताल के सामने मकान बनाकर रह रहे लोहपीटा के मकान में टैंकर घुस गया। टैंकर के नीचे दबने से दो लोगों की मौत हो गई है, जबकि एक शख्स घायल बताया जा रहा है। मौके पर पहुँची पुलिस ने घायल को अस्पताल में भर्ती कराया और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। दिल्ली के तिहाड़ जेल में बंद हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला के बेटे अजय चौटाला के पास से छापेमारी के दौरान एक मोबाइल बरामद किया गया है। इसके बाद जेल प्रशासन ने एक महीने तक अजय चौटाला से उनके परिजनों के मिलने पर रोक लगाने की सिफारिश की है। दिल्ली के बाड़ा हिंदूराव अस्पताल में किडनी फेल होने की वजह से एक मरीज की मौत हो गई। इसके बाद मरीज के घर वालों ने लापरवाही का आरोप लगाते हुए डॉक्टरों की पिटाई कर दी। पुलिस ने डॉक्टरों की शिकायत पर केस दर्ज कर लिया है। हिंदूराव के डॉक्टरों ने मारपीट के विरोध में आज काम बंद कर दिया है। फिल्म एक्ट्रेस और national award winner Zaira Wasim ने अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक इमोशनल पोस्ट करके बॉलीवुड इंडस्ट्री को छोड़ने का ऐलान किया है। जायरा का मानना है कि एक्ट्रेस बनने की वजह से वो अपने इस्लाम धर्म से दूर होती जा रही हैं। सांसद नुसरत जहां द्वारा संसद में शपथ के दौरान अपनी मांग में सिंदूर और गले में मंगलसूत्र पहनने पर हो रहे विवाद का जवाब देते हुए उन्होंने कहा है कि मैं संयुक्त भारत का प्रतिनिधित्व करती हूं, जो जाति, पंथ और धर्म की बाधाओं से परे है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि अब भी वो मुस्लिम हैं और सभी धर्मों का सम्मान करती हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कानून व्यवस्था पर ट्वीट कर सवाल उठाने वाली कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi वाड्रा का जवाब दिया है। जवाब में yogi adityanath ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पर priyanka gandhi का ट्वीट हार की हताशा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने रेडियो कार्यक्रम मन की बात में जल संकट का मुद्दा उठाया। मोदी ने जल संकट से निपटने के लिए लोगों से वर्षा जल के संरक्षण को लेकर तीन अनुरोध किए। उन्होंने कहा कि देशवासी स्वच्छता की तरह जल संरक्षण को जन आंदोलन बनाएं। वर्ल्ड कप में सबसे फिसड्डी टीम रही अफगानिस्तान। क्रिकेट टीम पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बैन लग सकता है। शोएब अख्तर ने कहा है कि अगर अफगान खिलाड़ियों की आईडी चेक की जाए तो ज्यादातर खिलाड़ी पाकिस्तान के निकलेंगे। आपको बता दें, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच खेले गए मैच में अफगान जाबाजों ने पाकिस्तान को कड़ी चुनौती दी थी। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल नए प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम को राजीव भवन में अपनी जिम्मेदारी सौंपते समय रो पड़े। इस दौरान उन्होंने राहुल गांधी की तारीफ करते हुए कहा कि राहुल गांधी ने मुझे रास्ता दिखाया है। उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब शेयर किया जा रहा है।